हेलो दोस्तों, मैं जयकांत सैनी स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल BharatIQ में। हम डिस्कस कर रहे हैं Rajasthan Patrika Newspaper जयपुर एडिशन 11 दिसंबर। तो बने रहिए इस वीडियो में मेरे साथ अंत तक। There is lot to know and lot to discuss. तो आइए शुरू करते हैं आज का डिस्कशन। पेज नंबर में बात की जा रही है, ये नए संसद भवन को लेकर के है। तो यहाँ पे इसका भूमि पूजन होगा, पीएम मोदी साहब इसका भूमि पूजन करेंगे और इसको 30 देशों में लाइव भी किया जाएगा। तो ये कुछ घटनाक्रम चल रहे हैं, तो देख लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें इसके बारे में। तो अभी जो सांसद हैं लोकसभा में, जो उसके स्पीकर भी हैं, इसके साथ साथ ये भी आपको पता होना चाहिए लोकसभा के स्पीकर कौन है। तो ये हैं आपके ओम बिरला साहब। तो यहाँ पे जो नया संसद भवन बनाया जा रहा है, इसके लिए एक प्रोजेक्ट है, इसका नाम है केंद्रीय विस्टा प्रोजेक्ट। सबसे पहला प्रश्न कि नया संसद भवन किस प्रोजेक्ट के तहत बनाया जा रहा है, तो उसका नाम है केंद्रीय विस्टा प्रोजेक्ट, नाम याद रखिएगा। दूसरा, इसको बनाने का जो काम दिया गया है वो दिया गया है टाटा ग्रुप को, ये भी आपको पता होना चाहिए, बहुत बड़ा ग्रुप है भारत देश, भारत का ये। इसके अलावा इसका जो डिजाइन है वो प्रभावित है एक टेम्पल से। ये टेम्पल है चौंसठ योगिनी टेम्पल है, चौंसठ योगिनी मंदिर है। ये महादेव का मतलब कि शिव जी का मंदिर है, चौंसठ योगिनी मंदिर मुरैना मध्य प्रदेश के अंदर स्थित है ये जो मंदिर है। तो यहाँ से भी इसका डिजाइन प्रभावित है। इसके अलावा हम बात करें तो पुराना जो हमारा संसद भवन है उसका उद्घाटन 1927 में, उस समय जो वाइसराय थे उनका नाम था इरविन। आपने सुना होगा गांधी जी और इरविन के बीच में पैक्ट हुआ था 1931 में। तो उस समय जो वाइसराय थे भारत में इरविन थे। तो 1927 में जब बन करके आया था, संसद भवन बन गया था, तो उसका उद्घाटन उस समय किया था लॉर्ड इरविन ने। आप समझ सकते हैं 1927 से लेकर अब तक वो काम कर रहा है हमारा पुराना संसद भवन। बहुत ही अच्छा ब्रिटिश डिजाइन थी उसकी अच्छी। आप मेरे को ये बताइए कि उसमें जो आर्किटेक्ट थे, डिजाइन जिन्होंने किया था, उनके नाम क्या थे, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए उस समय के संसद भवन के। उस समय जो संसद भवन बनाया गया था तब इसे बोला जाता केंद्रीय लेजिस्लेटिव असेंबली इसे कहा जाता था। उसका रीजन क्या था आपको पता होगा, राज्यसभा और लोकसभा जो है ये उन्नीस सौ बावन में बन करके आई थी, उससे पहले ये एग्जिस्ट नहीं करती थी। उन्नीस सौ बावन में आए थे राज्यसभा लोकसभा, तो उससे पहले इसको बोला जाता था केंद्रीय लेजिस्लेटिव असेंबली बोला जाता था इसको। तो ये वर्ड भी आपको पता होना चाहिए। पेज नंबर पर एक और न्यूज है, ये बात की जा रही कोविड वैक्सीन की। तो फाइजर जो कंपनी है उसके लिए उस कंपनी को यूके के अंदर परमिशन दे दी है, लोगों के लिए ओपन कर दिया है। तो वहां पे ये वैक्सीन दी गई है लोगों को। तो उसके कुछ साइड इफेक्ट देखने को मिल रहे हैं, जैसे किसी को बदन दर्द, बुखार, तो ये कुछ ऐसे साइड इफेक्ट आ रहे हैं। तो ऐसा बताया जा रहा है कि इनसे डरने की ज़रूरत नहीं है, ये कुछ मतलब कुछ घंटों तक, कुछ दिनों तक, 2-3-4 दिनों तक इस प्रकार की चीज़ें देखने को मिल सकती हैं, लेकिन किसी को घबराने घबराने की ज़रूरत नहीं है। ये सब चीज़ें बताई जा रही हैं इस वैक्सीन को देने के बाद।
पेज नंबर हम बात की जा रही है बांसवाड़ा के अंदर ये हैं मालवीय जी, ये मालवीय की ताल पर जिला प्रमुख है, इनकी पत्नी गैर, तो ये गैर नृत्य वहाँ पे कर रही हैं। तो गैर बांसवाड़ा में गैर नृत्य किया जा रहा है। तो आपको बता दूं मैं कि भीलों द्वारा किए जाने वाला नृत्य है गैर नृत्य। ये प्रश्न पूछा जाता है कि गैर नृत्य किनके द्वारा किया जाता है, तो भीलों द्वारा किया जाता है। आप मेरे को कमेंट बॉक्स में ये बताइए कि ये व्यावसायिक नृत्य है या सांस्कृतिक नृत्य है, किस टाइप का नृत्य है ये गैर नृत्य जो है। पेज नंबर दो पे प्रश्न यहाँ पे न्यूज़ है। ये अभी हाईकोर्ट ने इंटरव्यू पर रोक लगा दी है। कौन से इंटरव्यू है? ये पशु चिकित्सा अधिकारी भर्ती है 2018 की, इस पर भी हाईकोर्ट ने रोक लगा दी है। कारण क्या है इसका कि कट ऑफ जारी किए बिना ही साक्षात्कार ले लिया, यानी कि कट ऑफ जारी नहीं की है उससे पहले ही इन्होंने इंटरव्यू के लिए इंटरव्यू बुला लिया है और इंटरव्यू की कॉल कर लिया है। तो इस पर अभी अंतरिम रोक लगा दी है हाईकोर्ट ने, ये यहाँ पे न्यूज़ दी गई है। और कोर्ट ने दस्तावेज सत्यापन किए बिना इंटरव्यू लेने पर राज्य सरकार व आरपीएससी नोटिस जारी कर जवाब मांगा है। तो ये कुछ यहाँ पे चीज़ें इसमें चल रही हैं इस प्रकार की वैकेंसीज को लेके। आरएएस को भी रोक लगाई गई है 2018 जो एग्जाम है, तो ये चर्चाएं चल रही हैं, इनके बारे में आपको आइडिया होना चाहिए। पेज नंबर छः पे है, ये एक एडिटोरियल है, खाद्य सुरक्षा अधिनियम के तहत कुछ बात की जा रही है यहाँ पे। तो आपको पता होगा NFSA national food security act 2013 में लाया गया था ताकि लोगों को भूख और गरीबी से ना मरना पड़े, इसके लिए लाया गया था। बहुत बड़ा ही कानून है, अस्सी परसेंट अस्सी करोड़ लोगों को ये कवर करता है भारत के अंदर, और ये सड़सठ प्रतिशत आबादी हो जाती है भारत की। तो बहुत बड़ा एक कानून है, बहुत बड़ा एक, एक अच्छा अधिकार दिया गया है लोगों को। तो ये सड़सठ प्रतिशत आबादी बहुत बड़ी आबादी हो जाती है भारत की, उनके लिए इस प्रकार की योजना चलाई गई ताकि लोगों को सस्ती दरों पर अनाज मिल सके। इसमें गेहूं, चावल, मोटा अनाज की व्यवस्था की गई है, तीन रुपये, दो रुपये किलो, एक रुपये किलो इस हिसाब से। तो यहाँ पे बात ये की गई है कि ये जो स्कीम है सही लोगों तक सही चीज़ें पहुँचे, इसके लिए सब पारदर्शिता लाने की ज़रूरत है। तो इसके लिए बायोमेट्रिक डिवाइस का भी प्रयोग कर रहे हैं ये। अभी इन्होंने बोल दिया है कि हाल ही में कि आधार से सीडिंग होना कंपलसरी है, आधार से आपका राशन कार्ड सीड होना चाहिए, जिससे कि बायोमेट्रिक के जरिए ये जब डिस्ट्रीब्यूट करते हैं तो वहाँ पे प्रॉपर रिकॉर्डिंग रहती है चीज़ों की, वहाँ पे घालमेल कम होने की संभावना है यदि बायोमेट्रिक के थ्रू ये डिस्ट्रीब्यूशन जो दिया जाएगा, क्योंकि आपका वहाँ पे बायोमेट्रिक मशीन पे ही आपके फिंगर डिवाइसेस वहाँ पे लिए जाते हैं, उसके बेसिस पे आपको फिर ये चीज़ें दी जाती हैं। तो ऐसी चीज़ की जा रही है, इसीलिए बोला जा रहा है कि अपने राशन कार्ड से आप अपने आधार को सीड करा लीजिए। और टीडीपीएस आप टीपीडीएस आपने नाम सुना होगा, टारगेटेड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम। इसका मतलब होता है कुछ स्पेशल ग्रुप को टारगेट करके वहां पे उनको फायदा पहुंचाना, इस प्रकार की चीज इस कानून के तहत, तो इसको बोलते हैं TPDS, targeted public distribution system होता है ये। तो ये भी लाया गया है इसको ताकि लोगों के इस इस कानून के तहत लोगों को फ़ायदा पहुंचाया जा सके, जो ज़रूरतमंद लोग हैं उनको इसका फ़ायदा पहुंचाया जा सके। तो ये कुछ चीज़ें इसके बारे में आपको आइडिया होना चाहिए।
पेज नंबर नौ पे बात की जा रही है, एक और फुटबॉल खिलाड़ी हैं, ये हैं इटली के, तो इनकी भी अभी देहांत हो गया है इनका। बहुत ही अच्छे फुटबॉल खिलाड़ी हैं, ये बताया गया है प्रतिबंध लगा फिर भी उन्नीस सौ बिरासी में विश्व कप के हीरो बनकर उभरे थे पाउलो, इनका नाम है पाउलो, पाउलो रोसी इनका नाम है। इटली के फुटबॉल खिलाड़ी हैं, बेहतरीन खिलाड़ी हैं, इनका निधन हो गया है। अभी हाल ही में एक बहुत बड़े दुनिया के फुटबॉल खिलाड़ी थे, इनका नाम था डियागो माराडोना, अर्जेंटीना के निवासी थे ये, इनका भी निधन हो गया था। तो इन दोनों के बारे में आपको आइडिया होना चाहिए। प्रश्न पूछा जा सकता है कि डियागो माराडोना का संबंध किस देश से था, और अभी ये पाउलो रोसी का भी निधन हो गया है, तो इटली के फुटबॉल खिलाड़ी थे ये पाउलो रोसी। पेज नंबर दस से बात की जा रही है, ये न्यूज़ है अफगानिस्तान की। तो अफगानिस्तान में महिला पत्रकार की हत्या कर दी गई है, ये यहाँ पे न्यूज़ कवर की गई है, देख सकते हैं आप, ये महिला पत्रकार की पिक्चर है यहाँ पे। तो अफगानिस्तान को हार्ट ऑफ एशिया के नाम से भी जाना जाता है। इसके अलावा भारत की सबसे कम अंतर्राष्ट्रीय देशों से लगने वाली सीमा जो है वो अफगानिस्तान देश के साथ ही है। तो अफगानिस्तान मैं आपको दिखा देता हूँ, ये इंडिया है, यहाँ पे इसका पीओके वाला कुछ एरिया है जो कि अफगानिस्तान के साथ टच करता है भारत का, इस प्रकार से यहाँ पे। तो ये जो एरिया है ये सबसे छोटा इंटरनेशनल बाउंड्री है भारत की जो कि अफगानिस्तान के साथ लगती है। तो उसके बारे में आपको आइडिया होना चाहिए, क्योंकि ये इसकी लोकेशन आप देख सकते हैं अफगानिस्तान कहाँ पे है, ये पाकिस्तान है यहाँ पे। और हार्ट ऑफ एशिया किसे बोला जाता है ये भी आपको पता होना चाहिए कि अफगानिस्तान को हार्ट ऑफ एशिया कहा जाता है। पेज नंबर दस में बात की जा रही है, ये बात की गई है स्विट्जरलैंड में सेम सेक्स मैरिज होगी कानूनी। तो यहाँ पे ये बात निकल के आई है कि वहाँ की संसद ने ऐसा किया है कि वहाँ पे सेम सेक्स जो होती है वो वहाँ पे अभी लीगल हो जाएगी। तो ये कुछ चीज़ें हैं इसके संबंध में भारत में हम देख लेते हैं क्या चीज़ें हैं। तो सेम सेक्स मैरिज को लेकर भारत में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट केस आया था, इसका नाम है नवतेज सिंह जौहर बनाम यूनियन ऑफ इंडिया 2018। याद रखिएगा, प्रश्न डायरेक्टली पूछा जा सकता है। इस केस के तहत क्या किया था, सुप्रीम कोर्ट में यह केस आया था 2018 में। तो सुप्रीम कोर्ट ने आईपीसी की धारा 377 को इनवैलिड कर दिया था, यानी कि डीक्रिमिनलाइज कर दिया था 377 के तहत सेम सेक्स मैरिज को, क्योंकि इससे पहले इसके तहत सजा का प्रावधान था, लेकिन जब से इसको डीक्रिमिनलाइज किया है तो अब यहाँ पे किसी प्रकार का कोई प्रावधान, कोई सजा नहीं है 377 के तहत आईपीसी की धारा जो है। तो ये इंपॉर्टेंट केस बन जाता है नवतेज सिंह जौहर बनाम यूनियन ऑफ इंडिया 2018। तो इससे फायदा किसको, किसको हुआ है, ये कम्युनिटी है एक, इसका नाम आपको पता होना चाहिए LGBTQ, lesbian, gay, bisexual, transgender और क्वीर, इनका फुल फॉर्म आपको पता होना चाहिए एलजीबीटीक्यू कौन होते हैं। तो इस कम्युनिटी को इससे फायदा हुआ है। ये जो डिसीजन आया था सुप्रीम कोर्ट का 377 को उन्होंने डीक्रिमिनलाइज किया था 2018 के केस में, ये केस का नाम आपको पता होना चाहिए।
पेज नंबर दस बात की जा रही है, ये बात की गई है जम्मू एंड कश्मीर की। तो यहाँ पे बताया गया है कि एक एक्ट के बारे में बात की गई है जिसे कभी रिपील किया है हाल ही में केंद्र सरकार ने। उस एक्ट का नाम है रोशनी एक्ट। बहुत ही इंपॉर्टेंट बन जाता है ये रोशनी एक्ट। तो Jammu and Kashmir states land act है ये, मतलब ये रोशनी एक्ट जो है एक लैंड एक्ट है जम्मू एंड कश्मीर के अंदर। इसमें क्या है, vesting of ownership to the occupants, यानी कि ओनरशिप जो होती है जमीनों पे उसको वहाँ पे जो ऑक्यूपेंट्स हैं उनको ट्रांसफर कर दी जाती है ओनरशिप, यानी कि आ, उनको अधिकार दे दिया जाता है किसका, मालिकाना हक जिसे हम बोलते हैं, तो वो दे दिया जाता है ऑक्यूपेंट्स को यहाँ पे। तो ये इससे संबंधित है रोशनी एक्ट। सबसे पहली बात, इस एक्ट को 2001 में लागू किया गया था, हाल ही में से केंद्र सरकार ने खत्म कर दिया है। कारण इसका क्या है, इसमें बताया यह गया था, इसमें बहुत ज़्यादा घालमेल देखने को मिला था। इसमें मंत्री और सिविल सर्वेंट को बहुत ज़्यादा फायदा हुआ है, उन्होंने इस एक्ट के तहत बहुत सारी ज़मीन पर कब्जा कर लिया है। तो ये इसलिए केंद्र सरकार ने इसको अभी रिपील कर दिया है, यानी खत्म कर दिया है। इसके तहत ओनरशिप का अधिकार ट्रांसफर किया जाता था और ऑक्यूपेंट से निर्धारित शुल्क वसूल कर लिया जाता था। मतलब कि आपने अगर ये ज़मीन है, यहाँ पे आपने कुछ कब्जा जैसा कर रखा है, तो बोला जाता था कि आप इतना पे कर दीजिए और ये आपको ओनरशिप का राइट हम ट्रांसफर कर देंगे इसके लिए आपको। तो ये कुछ देखा गया था यहाँ पे। हालांकि ये काम किया गया था जो निचले तबके के लोग हैं, गरीब लोग हैं, लैंडलेस लोग हैं जो वहाँ पे रह रहे हैं, उनके लिए किया गया था। लेकिन इसका फ़ायदा जो सबसे ज़्यादा उठाया गया, ये बताया गया है कि सिविल सर्वेंट और मंत्री लोग जो हैं उन्होंने इसका फ़ायदा उठाया है, तो इसलिए केंद्र सरकार ने इसे हाल ही में ख़त्म कर दिया, इसलिए चर्चा में ये। अब इसका नाम रोशनी क्यों पड़ा, इसका कारण ये है कि ये जो शुल्क वसूला जा रहा था इसके तहत, तो इसका जो प्रयोग है वो किया जा रहा था हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट में। Hydro electric power project Jammu Kashmir में है, तो वहां पे बिजली बनती थी इससे, इस प्रोजेक्ट से, तो इसी कारण इस एक्ट का नाम रोशनी एक्ट पड़ गया। तो ये आपको आइडिया होना चाहिए, रोशनी एक्ट के बारे में प्रश्न बन सकता है। अब हम देख लेते हैं वन वर्ड सेक्शन हमारा इंग्लिश लैंग्वेज का, तो शुरू करते हैं आज का। 2015 में पोस्टमैन की परीक्षा में ये आया है प्रश्न, ये है which word means deviation from the common rule, यानी कि जो जो कॉमन रूल है वहां से डेविएशन जो होता है उसके लिए एक प्रॉपर वर्ड क्या है, उस मतलब डेविएशन का मतलब वहां से भटकाव एक तरीके से, वहां से वहां से अलग हो जाना, जो मुख्य चीज है वहां से अलग हो जाना। तो इसके लिए प्रॉपर यहाँ पे वर्ड है एक, ये है दो, यानी कि एनोमली। इसका हिंदी में अर्थ होता है विसंगति होना, मतलब कि जो कॉमन चीज है, जो प्रॉपर चीज है उसमें कुछ खामी होना, कुछ गड़बड़ी होना, यानी कि विसंगति हो जाना, तो इसको हम बोलते हैं deviation from the common rule. Antipathy क्या होती है, किसी से घृणा हो जाना, आपको किसी से होट हेट हो जाती है, दोस्त से, भाई से, किसी से कभी कभी हो जाती है, तो ये इसके लिए प्रॉपर वर्ड है एंटीपैथी, यानी कि किसी को हेट हो जाना, घृणा हो जाना। एनीमिया आप जानते हैं एक रोग होता है रक्त की कमी के कारण।
एलिमोनी होता है यहाँ पे, ये होता है निर्वाह व्यय। आपको पता होगा पति पत्नी वाले केस में जब केसेस कोर्ट के अंदर जाते हैं तो पति कभी पत्नी से निर्वाह व्यय मांगती है, कभी पति पत्नी से निर्वाह व्यय माँगता है, तो कोर्ट इसको डिसाइड करती है कि निर्वाह व्यय कितना होगा, किसको दिया जाएगा, कैसे दिया जाएगा। तो ये एलिमोनी के लिए शब्द है निर्वाह व्यय, यानी जीवन जीने के लिए उनको कुछ खर्चे देने, खर्चे देने होते हैं एक पार्टनर को दूसरे पार्टनर को, इसलिए इसका नाम है एलिमोनी, ये आपको पता होना चाहिए। दूसरा वर्ड है लैक ऑफ मूवमेंट और एक्टिविटी, 2015 पोस्टमैन मेल कार्ड में आया हुआ प्रश्न है ये। इसका सही उत्तर है यहाँ पे दो, यानी कि इनर्शिया। इसका हिंदी में अर्थ होता है जड़ता, यानी कि स्थायीपन, मतलब कोई मूवमेंट ही नहीं है। हिंदी में इसके लिए प्रॉपर वर्ड जड़ता ही है, इसको आप याद रखिएगा। डेफिशिएंट आप जानते हो यानी किसी चीज की कमी हो जाना। अलर्टनेस आप जानते हो यानी सतर्क रहना, आ, मतलब कि एकदम से अलर्ट मोड पर रहना, ये आप जानते हो। मोबाइल का मतलब होता है मोबिलिटी होना, यानी कि मूवमेंट होना, तो ये सब इससे अलग है। इनर्शिया का मतलब होता है जड़ता, यानी कि लैक ऑफ मूवमेंट। ये जो प्रश्न है ये 2015 में आया है, उप निरीक्षक यानी कि सब इंस्पेक्टर में आया है ये के सी I S F के उसमें। तो यहाँ पर प्रश्न है showing a dislike of anything improper, यानी कि कोई चीज़ इम्प्रॉपर है उसके प्रति अपना अपना डिसलाइक शो करना, यानी कि आपको पसंद नहीं है तो उसके लिए एक प्रॉपर वर्ड आता है, ये होता है प्रिम। अच्छा वर्ड है प्रिम, काफ़ी नया वर्ड है प्रिम। तो आपको कोई चीज़ मतलब प्रॉपर पसंद नहीं आ रही है तो आप वहाँ पर उसको टोक देते हैं, आप डिसलाइक करते हैं, तो इसके लिए है प्रिम वर्ड है इसके लिए कि चीज़ें मतलब जो आपके हिसाब से होनी चाहिए वो प्रॉपर नहीं है, वहाँ पे आपने डिसलाइक शो कर दिया उसके लिए, तो उसके लिए प्रिम वर्ड है। क्रूड आप जानते हैं, क्रूड कच्चा तेल जैसे हम बोलते हैं, यानी कच्ची जो चीज़ें होती है क्रूड वर्ड होता है। र्यूड आप जानते हैं किसी का व्यवहार अच्छा नहीं होना, मतलब बहुत ही र्यूड प्रकार का व्यक्ति है ये। आप जानते हैं कि मतलब होते हैं कई लोग कि अलग तरीके का उनका व्यवहार होता है, उसके लिए हम र्यूड र्यूड शब्द इस्तेमाल कर देते हैं। स्ट्रिक्ट आप जानते हैं बहुत ही कड़े जो व्यक्ति होते हैं उनके मतलब कि नियम कायदे बहुत ही ऐसे फॉलो करने वाले लोग जो होते हैं, स्ट्रिक्ट मतलब कि सख्ती जो होती है उसको हम स्ट्रिक्ट बोलते हैं। तो ये चारों के चारों वर्ड हैं यहाँ पे। इसके अलावा ये प्रश्न है choose one word substitute for the curved paths followed by a planet और an object as it moves around another planet stars और मून। मतलब कि जो कार्व्ड पैथ है यानी कि मुड़ा हुआ जो पैथ है इस प्रकार से ये प्लेनेट के चारों ओर, इसके बारे में पूछ रहा है ये वन वर्ड। तो ये आया है श्रम इंस्पेक्टर 2015 में छत्तीसगढ़ में। तो इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? इसका उत्तर है सही तीन। ऑर्बिट आप जानते हैं ये ऑर्बिट होती है नहीं कक्ष जो होता है, कक्षा जो होती है यहाँ पे घूमती रहती है इस प्रकार से चीज़ें, तो उसके बारे में पूछा गया है ये। तो कार्ड पैथ का यही हो गया, कार्ड पैथ जो मुड़ा हुआ घूमता हुआ पैथ है ये इस प्रकार से, तो इसके लिए वर्ड है ऑर्बिट। आर्केड क्या होता है?
आर्केड होता है लार्ज कवर्ड पैसेज होता है आर्केड। आर्केड नया वर्ड है, मैं इसको आप पिक्चर के थ्रू दिखाऊंगा तो आपको अच्छे समझ में आएगा। ट्रेजेक्टरी क्या होती है, आपने सुना होगा मिसाइल छोड़ते हैं हम धरती से, कई सारी मिसाइल्स जो हम छोड़ते हैं तो उसके लिए जो भी कोई हवा में फेंकने वाली चीज़ होती है तो उसका जो कार्ड पैथ बन जाता है, उसका कार्ड मानी मुड़ा हुआ जो पैथ इस प्रकार से बन जाता है, उसके लिए आता है ट्रेजेक्टरी। यानी कि मिसाइल जो हमने छोड़ी है, कुछ सैटेलाइट उसके थ्रू छोड़ा है तो उसकी ट्रेजेक्टरी होती है, इसके लिए वर्ड आता है ट्राजेक्टरी। तो ये आपको पता होना चाहिए। ट्विलाइट क्या होता है? ट्विलाइट होता है सनसेट के बाद का समय और प्रॉपर जो डार्क होता है उससे पहले का समय, यानी कुछ बीच का ऐसा समय होता है, इसको हम ट्विलाइट बोलते हैं। ना तो पूरी तरीके से डार्क है और ना ही पूरी तरीके से लाइट निकल रही है, यानी सनसेट के बाद का समय है और रात होने से पहले के समय को हम बोलते हैं ट्विलाइट। अच्छा वर्ड है। अब हम देखते हैं आर्केड। मैं आपको बता चुका हूं कि एक जो नैरो पैसेज है, a large covered passage, sorry a large cover passage जो होता है, इसके लिए वर्ड आता है आर्केड। यहाँ पे इसको भी हम आर्केड बोलते हैं। ये आप देखा होगा गेमिंग जोन जो होता है, यहाँ पे ये इस पे कुछ गेम खेलते हैं, तो ये भी एक, एक पैसेज जैसा हो गया है, कवर्ड पैसेज जैसा हो जाता है, तो इसके लिए वर्ड आता है आर्केड। तो इन पिक्चर के थ्रू आपको मेरे हिसाब से याद रहेंगी चीज़ें थोड़ी सी। ये ऐसी पिक्चर आपने देखी होंगी, इसके लिए प्रॉपर वर्ड है आर्केड, यहाँ पे भी आप याद रखिएगा। तो मुझे आशा है कि सेक्शन आपको अच्छा लगा होगा। यदि वीडियो आपको अच्छा लगा है तो जरा सा लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, ताकि और भी लोग इस प्रकार की वीडियो का फायदा उठा सकें। आप मुझे अपने सुझाव कमेंट बॉक्स में भेज सकते हैं या मुझे ईमेल भी कर सकते हैं। इसी के साथ धन्यवाद, मिलते हैं अगली वीडियो में।